जब हम ब्रेड पकौड़ा या bhajiya बनाते हैं तो उसके साथ हमें एक अच्छी सी और खूब चटपटी chutney चाहिए होती है। तो आज हम do tarah ki chutney बनाएंगे कच्चा मैंगो से। तो देखिए कच्चा मैंगो मैंने छील के रख लिया है। अब जार में हम थोड़ा सा पुदीना डालेंगे और पुदीने से थोड़ा सा कम हरी धनिया डाल देंगे। और अब हम कच्चा मैंगो डाल देंगे। तो एक बड़ा आम मैंने लिया है, दो हरी मिर्च, दो कली लहसुन के और थोड़ा सा जीरा। जीरे से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा सफ़ेद नमक और और इस chutney को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए थोड़ा सा हम बेसन भुजिया डालेंगे। आप एक बार ज़रूर डाल के देखिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब हम थोड़ा सा पानी डालकर इसको महीन पीस लेंगे। इस chutney को आप दाल चावल के साथ भी खाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे अब हम बाउल में निकाल लेंगे। अगर आपको ठीक लगे तो थोड़ा सा पानी आप और मिला सकते हैं, लेकिन मेरे लिए सही है तो हम पानी नहीं मिलाएंगे। तो आम और बेसन भुजिया की बहुत ही अच्छी टेस्टी chutney तैयार है। अब हम दूसरी chutney बना लेते हैं। तो फिर मैंने जार लिया है छोटा वाला, उसमें देखिए मैंने थोड़ा सा पुदीना फिर से डाल दिया है, थोड़ी सी हरी धनिया डाल दिए हैं, दो हरी मिर्च और लहसुन, जीरा और थोड़ा सा अदरक मैंने डाला है, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा सफ़ेद नमक। और ये देखिए कच्चे आम डाल करके थोड़ा सा पानी डालकर इसे पीस लेंगे। अगर आम बहुत ज़्यादा खट्टे हैं तो इसमें आप थोड़ा सा चीनी भी डाल सकते हैं। तो इस तरह मेरी दूसरी chutney भी तैयार हो गई।